आप सभी का हरदिक स्वागत है अगर आप इस चैनल पर नहीं हैं तो इसे सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक वा शेयर करें आज फस्ट एप्रिल है तो कल यानि की दो एप्रिल को चेत्र मास कल यानि की दो एप्रिल को सनातन हिंदू नव वर्ष की शुरुवात हो जाएगी शुवारंब हो जाएगा और चेत के नवरात्रे कल से दो एप्रिल से शुरू हो जाएगे तो पहले तो आप सभी को सनातन नव वर्ष की हार्दिक शुग कामना है उसके बाद चेत्र नवरात्रे की आप सभी को हार्दिक शुग कामना है मा भगवती जगदंबा की किर्पा आप पर आपके परिवार पर और कुल संसार पर बनी रहे तो ये बड़ा हिशुव अफसर होता है साल के दो दो भागों में ये उस सब बड़े हर्शों उल्लास से मनाया जाता है वैसे तो हर जगा की जो शक्ति पीठ है हर शेतर की मा की शक्ति पीठ है वहां सावन की दिनों में भी मा की नवरात्रे चलते हैं फिर गुप्त नवरात्रे भी चलते हैं पर सबसे ज़रा महत्तपूर्ण नवरात्रे चेत्र और दिवाली के नजदीत जो नवरात्रे आते हैं वही होते हैं तो माँ भगवती की किरपा आप सबीबर बनी रहे है तो सनातन हिंदू नव वर्ष की शुरुवात कल से हो रही है हम हर तरह से न्यू यूर को सेलिब्रेट करते हैं फर्स्ट जन्वरी को हर किसी को आभिकार है जो उसके मन को अच्छा लगे वहक करे तो इसमें किसी तरह की कोई जोर जवर्दस्ती किसी को ही नहीं है लिकिन आज के समय में हर कोई तर्क जानना चाहता है सच्चा ही जानना चाहता है तो वही आपके सामने रखने जा रहा हूं कि सनातन हिंदू नव वर्ष है क्या हमारे शास्त्रों का हवाला देके लिए बात कर रहा है तो हिंदू नव वर्ष जो है वह कब आता है और क्यों मनाया जाता है तो हमारे शास्त्रों में जो लाइने वर्ष है वह कहती है कि चेत्रमास प्रति पता ति थी यानि कि पहली थी प्रति पता ति थी अश्वणी नक्षत्र में जब सूर्य था उस समय सभी ग्रहों ने अपने अपने धूरी पर सूर्य के ग्रिद ग्यद गोंगना शुरू किया था तो इसमें प्रिठवी सूर्य चंदर मंगल ब्रहस्पति बुद्ध तो सभी ग्रहों का वर्णर यानि कि जो हमारी सरिष्टी थी जो हमारा तरा समू था हमारी क्रैग्जी थी हमारी प्रिठवी थी इसी दिन जिवित हुई थी प्रान उनमें इसी दिन फूक्टे गए थे तो समय का जिकर मैंने आपसे कर दिया तो इसे लिए नव वर्ष मनाया जाता है सनातन नवज एक चीज मेरे को बताईए कि जब आपका जनम दिन आता है जब आपकी उत्पती हुई होगा आप उस दिन को उसी दिन मनाएंगे या आगे पीछे करके मनाएंगे ठीक है न तो सचाई तो यही है लेकिन मुगलों ने अंग्रिसों ने भारतवर्ष पर शासन किया और जो यहां की सनातन सबता थी उसको ही सबसे पहले तोड़ने का डिस्ट्रॉय करने का काम किया गया कि हम अपने मूल से धांतों से हम अपने मूल जड़ों से तूड़ जाए और एक भटकाव भरी जिंदली हमारी बन जाए तो वो इस काम को करने में काफी हद तक सफल भी रहे तो एक पीड़ी को जो हमारी एक जनर्वेशन है अगर उसको उसके मूल सधानतों से मूल जड़ों से यह यूं कहें कि उसको उसके संसकारों से उसके रिच्वल से दिनतहारों से दूर कर दिया जाए तो उसके बाद वो उन चीज़ों से जुड़ नहीं पाती तो अंगरेशों और मूगलों ने तो काफी वर्षों तक सैक्रों वर्षों तक हम परराज किया तो उनका उदिश्य यही था कि हिंदू कहीं ना कहीं यहां तो कनवर्ट हो जाए यहां गुलाम बन जाए तो गुलाम बनाने के लिए करमट करने के लिए हमारी जड़ों को उखाड़ना जरूरी था ठीक है तो उन्होंने जो समाज का धाचा था उसको ही पकड़के पिकाड़ दिया कुछ प्रेम से कुछ पैसो के लालच से कुछ पदवी की लालच से और कुछ मौत के डर से हमारे जो सिधान्त हमारे धर्म के दिन तिहार या हमारी जो धारनाई हमारे हर तरहां के रिति रिवाज थे उनको तुड़वा दिया तो वहीं से हिंडू धर्म का पतन या हिंदू सब्दा का पतन शुरू हो गया लेकिन यह पतन कभी होगा नहीं क्योंकि सनातन जो रहना कभी खतम नहीं होता यह हमेशा वापिस राता है यह जाता है फिर आ जाता है जाता है फिर आ जाता है तो यह जो मुसलिम धर्म और कृ इस्टेनिटी है यह राहु ग्रह से सबन देता है ठीक है ना तो ब्रहस्पती का जो धर्म है तो वह सनातन जो जिसका गभी अंत नहीं होता क्योंकि हमेशां बुराई बढ़ती है लेकिन बुराई का हम आखिर में देखते हैं कि अंत हो जाता है तो बस जो सिधान्तिक रुप से हमें एक बात समझने की जरूरत है कि जिन दिनों में बरपूर ठंड होती है यानि कि फॉस्ट जनवरी है तो उन्होंने इस चीज़ को जीशी मसीश के साथ जोड़के देखा वो उनका उनकी खुशी है वो जैसे चाहें वैसे करें हमें एतराज नहीं है तो हमारा जो नव वर्ष है तो कम से कम हम उसको तो मनाएं तो कहने का मत जब इतनी ठंड होती है लोग रजाईयों में दुख्य होते हैं ठीक है तो उस समय हमारे शरीर के शरीर में खून का दोरा भी ठंड होता है तो जब सूरिय अब आगे आगे जाके नेशराशी में परवेश करेगा तो हमारा जो पलड़ है वो पतला हो जाएगा और शरीर मे पूर्जा का संशार हो जाएगा और जो लोग नौनों बजे उठते थे उनकी नेथ पांच-पांच बचे ख़लने शुरू हो जाएगी जो आट बजे साथ बजे उठते थे वो चार साड़े चार उठने लग पड़ेगी यानि कि हमारी जो आत्मा है या हमारा जो शरीर है उसमें गर्मी का प्रवाह होना शुरू हो जाएगा और जैसे खून का दोरा तेज होगा तो शनी और राही की शक्तियां कम होने लग पड़ती है तो ये चीज़ें ना साइंटिफिक हैं कोई ऐसे बापनी में आपसे कर रहा तो सर्दियों में लोगों को इसी लिए उठने फ्लेक्सिबल जब आएगी सक्रांति जब सूरे प्रवेश करेगा मेश राशी में उसके बाद हमारा शरीर फ्लेक्सिबल चोस्त दरुस्त और बड़िया होने लग पड़ता है जो लोग कभी सर्दियों में विलूक्त हो जाते हैं तो इन दिनों में फिर से दिखाई देने लग पड़ते हैं तो यह साइन है इन्ही सबी चीजों के ठीक है ना कोई ऐसी नहीं बेकार की बात में आपसे कर रहा है तो जो जनवरी का मास होता है वो ऐसे ही चैनी शुक्र राहू का होता है ठीक है तो उन दिनों में वैसे बंदा नहीं दिखाई है ता अच्छा अंग्रीजों ने एक बात बहुत बढ़िया की है वो कहते हैं कि दिन की शुरुआत ना मतलब वो तिखी यहां तारीश या देड़ रात को बारा बज़े बदल देते हैं कहते हैं कि नया दिन शुरू हो गया है रात को बारा बज़े के बाद जैसे ही ये शुमिसी पैदा हुआ हमारा नया दिन शुर वो गया तो उनके लिए वो पवित्र है और रहेगा भी बहुत बढ़िया लेकिन आप ये कल्पना कर सकते हैं कि दिन की शुरुवात रात के बारा मजे हो जबकि दिन का सबंद या जीवन का सबंद तो सूर्य के साथ है तो जितनी देर तक सूर्य उदे नहीं होता उतनी देर तक आप कैसे दिन की शुरुवात मान सकते हैं और कैसे अगले दिन की शुरुवात मान सकते हैं और प्रवान जी की आला आज जल्दी आ गए चलो वो दिया तो दिन की शुरुवात जैसे ही सूर्य निकलेगा उसी समय मानी जाएगी और जैसे ही हमारी श्रीर में प्रान सूरे नहीं है पुछने जी तक तो हर चीज मरिता है जब हम सूरे होते हैं सूरे नहीं होता तो रहती है तो ये बते लॉजिक के साथ है तो अपना जो हिंदू या सनातन नव अर्ष है ना ये हमारा नहीं है ये पूरे विश्वका है क्योंकि विज्ञान और ग्यान ये दोनों अलग लग चीज़ें है ये परस पर एक दूसरे के विरोधी है ग्यान हमको उस इश्वर्थ की सरचना को समझने की बुधी और शक्ति परदान करता है तो विज्ञान भी ज़रूरी है जिंदगी को सहज बनाने के लिए और ग्यान ज़रूरी है अपनी आत्मा की खुराक बढ़ाने के लिए और उस परमपिता परमात्मा की सरचना में जीते हुए, अपने सफर पर बढ़ते हुए, उसके चरनों में समाने के लिए, उसकी सरचना को समझने के लिए, और खुद की यात्रा को समझने के लिए, कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ, कहां से आया हूँ, और क्या कर रहा हूँ, त तो उसी परम्पिता परमात्मा को समर्पित है नवर्ष जो शुरू हो रहा है कल दो एप्रल को नवरात्रों के साथ तो यह सनातन यानि के भरस्पती, सूर्य, चंदर और मंगल नेक के साथ सबन्द रखता है ठीक है तो आप जितना मर्जी भाग लो आपको आखिर में इनी ग्रहों की शरन में आना पड़ेगा तो कल अगर नवर्ष में करना दिखिया कुछ ठाथ नहीं है अपने परिवार वालों को पताईए अपने घर वालों को कम से कम बताईए बाहर आपका दिल करता है बताईए नहीं करता है मत बताईए तो जब इस वर की इच्छा होगी तो अकेले अकेले बंदे तक ये बात पहुंच आएगी, तो कम से कम अपने परिवार वालों को ये वीडियो सुना देना, या मेरी बात समझ आई, तो उनको समझा देना, ठीक है, कि कल लग सनातन हिंदू न वर्ष क्यूं है, और सरिष्टी की स्रक्षना, या निर्मान प्रहस्पती ग्रह ने किया, तो कंद उसका ही दिन है, और सूरज चंदर हमें जनम दे कर पालते हैं, ब्रश्पती ने जनम दे दिया, सूरज चंदर ने हमें पाला, तो अगर आपके घर में दादा जी है, उनके चरन सपर्ष करके, उनको नव वर्ष की बधाई दे दना, और अगर माता जी, पिता जी है, तो उनके चरन सपर्ष करके, उनको बधाई दे दना, नव वर्ष की, ठीक है, और उनका आशिरवात तो अपने आभी आपको मिल तो अगर ये तीनोग आपके घर में नहीं हैं अगर हैं भी तो भी अगर नहीं है तो भी अपने धार्मिक स्थल पर जाईए वहां पर इश्वर का नव वर्ष की शुब कामना बधाईयां देखर आईए और पनक गुड दूद चावल का दानाद कर सकते हैं और जो वहां पर धर्म का अन्याई बैठा है अब वो किसी भी धर्म से सबंदित हो तो मैं बात करूँ है सनातन की पंडित जी वहां बैठे हैं तो उनको कुछ ना कुछ आब दान करके आ सकते हैं ठीक है बस यह गर ना और कुछ नहीं ठीक है तो इससे आपका नव वर्ष की बात उस प्रम्पिता प्रमात्मा ने जो हमारी गलेक्जी को हमारे प्लैनेट को हमारे ग्रहों को पर जीवित किया था ब्रह्मा जी के दवारा सांसे भरी थी उनमें और सूरज ने अपने उज्जा के साथ सभी को चलाना शुरू किया था तो उसकी बदाई सुबा सूर्य क की पहली किरन से शुरू हो जाएगी तो नव वर्ष की फिर से आप सब को आपके परिवार को पुलस अंसार को हार्दिक शुब कामनाएं हार्दिक तो ये नव वर्ष आपके जीवन में इभेच सारी खुशियां लेके आए और ये नवरात्तरे मा की किरपा आप पर वश्याय है ऐसी मैं उस मा भगबती की आगे आपके लिए प्रात्ना करता हूं तो राम जी की किर्पा आप पर बनी रहे गुरू की किर्पा पर बनी रहे जैमात आदी